तो welcome to Rishi commerce, I am Rishi और आज की वीडियो रहने वाली है seller cancellation के बारे में। देखिए seller cancellation की वजह से बहुत सारे एक्शन होते हैं, तो आज प्रॉपर वीडियो मैंने Cancellation पे बनाई है। ये वीडियो मैं FLIPKART के पॉइंट ऑफ व्यू से बताऊंगा, बट Amazon और MEESHO के पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये सेम रहने वाली है। तो चलो सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आज अगर आपने इंस्टाग्राम पर चेक किया होगा तो मैंने एक स्टोरी डाली है जहां पर मैंने कुछ सरप्राइज हम लोग प्लान कर रहे हैं, उसका छोटी सी क्लिप डाली है, आप जाके चेक करना और मुझे उसका अपडेट ज़रूर देना, ठीक है। एंड अभी मंथ एंड चल रहा है तो मंथ एंड ऑफर्स जो हैं हमारे वो आज से ही लाइव हो गए हैं। आप डायरेक्टली इस नंबर पर कांटेक्ट करके ये ऑफर के बारे में पता कर सकते हो, जहां पर कि account management, trainings and courses पे अप टू 20% का हम लोगों ने डिस्काउंट अलॉट किया है, बट सिर्फ 3 दिन के लिए रहेगा, 28, 29 और 30। तो इस नंबर पे डायरेक्टली आप कांटेक्ट कर सकते हो, या फर्स्ट कमेंट में मैंने डिपार्टमेंट वाइज नंबर दे रखा है, आप डायरेक्ट डिपार्टमेंट को कांटेक्ट कर सकते हो। तो चलिए सीधे वीडियो को स्टार्ट करूंगा। सो, अगर आप FLIPKART के ग्रोथ में आके यहाँ पर Cancellation वाले टैब में आएंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस टाइप का टैब मिलेगा। इस पर आपका ऊपर फिल्टर लगाने का ऑप्शन आएगा। मैंने यहाँ पर सितंबर का फिल्टर लगा दिया है, आप कस्टम डेट्स के हिसाब से भी यहाँ पर फिल्टर लगा सकते हैं। तो चलिए अभी हम सिर्फ सितंबर का फिल्टर यहाँ पर लगा लेंगे, आप अपने हिसाब से लगा लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर सेल पीरियड आ गया है, 1 सितंबर से लेके 26 सितंबर का यहाँ पर डेटा दे दिया गया है। देखिए तीनों टाइप के Cancellation के बारे में बात करेंगे, उनसे कैसे बचना है उसके बारे में भी आज बात करने वाले हैं हम लोग, ठीक। यहाँ पर देख सकते हैं आप वीकली फिल्टर भी लगा सकते हैं। फिल्टर आप category wise, vertical wise, brand wise, fulfilment type wise, location ID wise भी लगा सकते हैं और ये रिपोर्ट आप एक्सेल शीट में डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो ये अलग-अलग तरीके से आप निकाल सकते हैं। बाकी इनको आप ना यूज करें क्योंकि उतना एक्यूरेट फिल्टर मैंने देखा है ये नहीं लगता है, इस वजह से आप यहाँ पर इस टाइप से मंथली फिल्टर लगा के काम कर सकते हैं, ठीक है। अब थोड़ा नीचे आएंगे तो यहाँ पर देखिए एक लाइन लिखी हुई है, ये लाइन आपको समझनी जरूरी है कि 15 दिन लगते हैं Cancellation को अपडेट होने में। मतलब जो आज का डेटा है वो लगभग 15 दिन प्रॉपरली लगते हैं उसको अपडेट होने में। तो आज जो भी डेटा आपको देखना है, अगर मैं आपको मान के चलिए अक्टूबर का डेटा देखना है तो नवंबर 15 के बाद ही आप उसको चेक करिएगा, ठीक है। अब यहाँ पर दो टाइप के व्यू मिलेंगे, एक समरी व्यू, एक ट्रेंड व्यू। ट्रेंड व्यू में कुछ इस टाइप का ग्राफ आपको मिलेगा, समरी व्यू में इस टाइप की समरी आपको मिलेगी। बाकी समरी में ही आप ट्रेंड को भी देख सकते हैं, वो कैसे अभी मैं बताता हूं आपको, ठीक है। थोड़ा नीचे आएंगे तो यहां पर देखिए तीन चीजें लिखी हुई हैं। पहला seller cancellation यूनिट्स, मतलब कि कितने यूनिट्स ऐसे थे जो सेलर ने कैंसिल करे इस पीरियड ऑफ टाइम में, राइट। इस टाइम पीरियड में कितने कितने ऑर्डर्स जो थे वो सेलर ने अपने एंड से कैंसिल किए, क्योंकि सेलर के पास ऑप्शन होता है ऑर्डर को वो प्रोसेस करे या कैंसिल करे, तो उसको बोलते हैं seller cancellation. तो यहाँ पे सेलर ने जीरो कर रखा है, इसको आपने जीरो ही रखना है।
अप्रूव्ड यूनिट 311 है इस पीरियड में, seller cancellation परसेंटेज इसलिए जीरो हो रखा है, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं, सबसे पहले तो दो टाइप के Cancellation यहाँ पर प्रॉपर होते हैं। पहला pre dispatch cancellation और एक होता है post dispatch cancellation. आप प्रोडक्ट, आपको ऑर्डर आता है, जब तक आपने उसको डिस्पैच नहीं करा, मतलब जब तक कुरियर बॉय लेकर नहीं गया तब तक आपने उसको अगर कैंसिल कर दिया तो इसको बोलेंगे pre dispatch cancellation. और अगर उसके बाद कैंसिल हुआ कभी भी अपनी जर्नी के दौरान या कुरियर रिटर्न वापस आया तो वो सारा post dispatch cancellation में आ जाता है। तो ये दो टाइप मैंने बता दिए। अब इनके अंडर भी तीन टाइप के Cancellation होते हैं। पहला, या तो seller cancellation हो जाए, मतलब सेलर अपने एंड से कर दे, जो कि कभी भी आपको नहीं करना है, अदरवाइज आपका सर्विस क्वालिटी खराब हो जाएगी, किसी भी हाल में नहीं करना है। अगर फेक ऑर्डर आता है तो आप टिकट रेस करिए वगैरह वगैरह, ये काम आप कर सकते हो, ठीक है। उसके अलावा seller cancellation के बाद Marketplace cancellation होता है। ये मुझे रिसेंटली किसी सेलर ने पूछा था। Marketplace cancellation का मतलब कुछ ऑर्डर अगर marketplace को लगता है ये भाई बार बार रिपीटेड फेक ऑर्डर आ रहा है, आप टिकट रेस करोगे, उसके बाद अगली बार marketplace उसको पकड़ लेता है या फेक वो वो ऑर्डर जो है वेरीफाई नहीं हो पाया। आपको पता होगा ऑर्डर करने के बाद एक कॉल जाती है कस्टमर को, तो वो कॉल में वेरीफाई नहीं हो पाया, तो उस केस में भी कई बार ऑर्डर कैंसिल marketplace खुद से कर देता है। तो उस केस में ना आपको कोई चार्ज लगेंगे ना आपका कोई स्कोर खराब होगा, तो इसको बोलेंगे Marketplace cancellation. और तीसरा Cancellation होता है customer cancellation, जिसमें कि कस्टमर या बायर आपको आपके प्रोडक्ट कैंसिल करता है, राइट। तो बायर किसी भी कंडीशन की वजह से कर सकता है, भाई बायर की तो अपनी मर्जी है। तो buyer cancellation में भी आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगने वाले हैं, ठीक है। तो ये तीन टाइप के चार्जेस, I hope मैंने Cancellation को सारा सम, सब मतलब एक टाइप से डिटेल में बता दिया है। अब उसको थोड़ा डिटेल में यहाँ पर हम समझते हैं। अब यहाँ पर देखिए एक सितंबर से लेके तेईस छब्बीस सितंबर का डेटा लग गया है, ठीक है। अब क्योंकि सितंबर मंथ अभी खत्म नहीं हुआ है पूरा। ग्रॉस सेल्स आप देखोगे 334 यूनिट है, मतलब कि 1.11 लैक्स की यहाँ पर सेल है। तो ग्रॉस यूनिट मतलब टोटल इतनी सेल्स आपको आई थी, उनमें से ऑब्वियसली कुछ कैंसिल होंगे कुछ रिटर्न होंगे, तो नेट सेल उसके बाद निकलेगी। तो ग्रॉस सेल का मतलब आप लोग यहाँ पे समझ गए होंगे। अब ग्रॉस सेल के आगे यहाँ पे आप यहाँ पर देखोगे ग्रीन से लिखा हुआ है order unit increased by 156। तो ये कंपेयर किया गया है 1 अगस्त से लेके 26 अगस्त तक का डेटा से। तो जो भी डेटा आप लगाओगे उसके पुराना डेटा से उसको कंपेयर किया जाएगा। तो आप यहाँ पर देखिए 1 अगस्त से लेके 26 अगस्त तक 178 प्रोडक्ट सेल हुए थे, बट वहीं 1 सितंबर से लेके 26 सितंबर तक जो है वो 156 यूनिट यहाँ सॉरी 334 यूनिट्स यहाँ पर सेल हुए हैं। तो ये हमारे एक क्लाइंट हैं जिन जो कि अभी ब्रॉन्ज टीयर में है, रिसेंटली हमारे पास आए हैं, तो ऑब्वियसली प्रोग्रेस अच्छी लग रही है मेरे को। तो।
अब यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पे ग्रीन में आया, अगर रेड में आया है इसका मतलब कंपेरेटिवली कम हो रहा है आपका, ठीक है। तो यहाँ पर आपका कंपेयर भी किया जाएगा, साथ साथ में यहाँ पे ट्रेंड भी दिखाया जाएगा कि अभी जो ट्रेंड है वो आपकी सेल किस तरीके से यहाँ पे ग्रॉस यूनिट बढ़ रही है घट रही है, डे वाइज यहाँ पर डेटा यहाँ पे दे रखा है। इसी को आप ट्रेंड में इस तरीके से भी देख सकते हैं। ग्रॉस सेल्स का आप डे वाइज देख सकते हैं, Cancellation आप डे वाइज देख सकते हैं, कुरियर रिटर्न आप यहाँ पर डे वाइज देख सकते हैं कि किस डेट में ज़्यादा। जैसे आप देखेंगे यहाँ पर पाँच यूनिट कुरियर रिटर्न हुई है तीन सितंबर को, तो आप थोड़ा देख सकते हो कि उस दिन ऐसा क्या था कि तीन सितंबर को ज़्यादा कुरियर रिटर्न हुए थे, तो आप डिटेल में इसको यहाँ पर जान सकते हो। चलिए हम समरी पे फिर से आ जाते हैं। अब Cancellation की बात करेंगे कि इन 334 में से टोटल कितने कैंसिल हुए, तो इसमें से टोटल जो कैंसिल हुए, देखिए तीनों Cancellation यहाँ पर दिखा रखा है, seller, marketplace and buyer, ठीक है, जो मैंने आपको बताया। तो टोटल 334 में से 34 यूनिट कैंसिल हुई है, मतलब ग्यारह हजार एक सौ छियासी रुपए का यहाँ पे Cancellation हुआ है, जो कि टोटल सेल्स का 10.18% होता है। तो अगर आपका Cancellation, देखिए Cancellation परसेंटेज 20% तक भी जाता है, अगर आपका 20% तक है तो बहुत अच्छी बात है, मतलब बहुत अच्छी तो नहीं, कम होना चाहिए, कम से कम होना चाहिए, बट Cancellation कई बार आपके हाथ में नहीं होते हैं, तो आप बट कोशिश करिए फिर भी कि जो ये Cancellation है, ये सेकंड वाला नंबर, इसको आप टेन ट्वेंटी परसेंट से नीचे रखिए। आपका कितना चल रहा है अभी आप मुझे कमेंट में बताओ, मैं उस हिसाब से बताऊंगा गुड है, बेटर है या बढ़िया चल रहा है, ठीक है। और अगर कुछ इंप्रूवमेंट किया है तो मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई में बता दूंगा, तो कमेंट में आप ये डाल देना, ठीक है। और हाँ, लाइक कर दो यार, यहाँ तक पहुंचे हो वीडियो में, और सब्सक्राइब कर देना। हाँ, हेल्पफुल लिखना मत भूलना अगर हेल्प मिली है कोई भी तो, ठीक है। अब Cancellation को अगेन यहाँ पे कंपेयर किया गया है, तो ये 2.74% से इम्प्रूव हुआ है और ये आप डेटा देख सकते हैं यहाँ पर ट्रेंड का है। अगेन यहाँ पर देखिए Cancellation में से भी कुछ Cancellation जो कुरियर रिटर्न में आए हैं, मतलब post dispatch cancellation है, ये प्री डिस्पैच, ये टोटल है, ये पोस्ट डिस्पैच है, मतलब डिस्पैच के बाद जो भी कैंसिल होंगे ऑब्वियसली वो आपके पास वापस आएंगे, तो उनको कुरियर रिटर्न कहा जाएगा, ठीक है। इनमें भी तीनों आ जाएंगे, तो ये 11 यूनिट है, मतलब टोटल जो ये Cancellation है इसका ग्यारह बत्तीस परसेंट जो है वो कुरियर रिटर्न में आया है। तो ये आपको नहीं देखना है, ये वाला आपको देख के बताना है मुझे, ठीक है। अब ये भी इंप्रूव हुआ है बाई 28.52%। अब आप थोड़ा नीचे आएंगे तो थोड़ा इसको और डिटेल में यहाँ पे बताया गया है। जैसे सबसे पहले pre dispatch cancellation, मतलब डिस्पैच से पहले जो Cancellation हुए हैं उसमें दो यहाँ पर दे रखे हैं, कस्टमर और Marketplace. अब यहाँ पर सेलर ने जीरो किया था कैंसिल, आपने ऊपर देखा था, तो सेलर का नहीं है, सेलर को करना भी नहीं है कभी भी। कस्टमर ने यहाँ पर सबसे पहले प्री डिस्पैच में अगर हम देखेंगे तो टोटल 21 प्लस 2 तेईस प्रोडक्ट जो हैं वो प्री डिस्पैच में कैंसिल हुए हैं, जिनमें से कि 21 जो हुए हैं वो कस्टमर ने करे हैं, दो जो है वो मार्केट प्लेस ने करे हैं। तो मतलब 91.30 परसेंट जो है वो कस्टमर ने किए हैं और 8.70 परसेंट वो मार्केट प्लेस ने करे। अब कस्टमर ने क्यों करे हैं, कौन कौन से प्रोडक्ट करे हैं, सबसे पहले तो आप यहाँ पर व्यू प्रोडक्ट में ये प्रोडक्ट्स देख सकते हो, बट इसमें आपको देखने की ज़रूरत है नहीं, प्रोडक्ट्स देखने की ज़रूरत है नहीं। बाकी आप एक बार के लिए रैंडम डेटा देख सकते हो कि कोई ऐसा प्रोडक्ट तो नहीं जो बार बार कैंसिल हो रहा है, ठीक है। अब आप यहाँ पर क्या क्या इंप्रूवमेंट कर सकते हो रीजन वाइज हम लोग देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले कस्टमर, पहला ऑप्शन है जिसके तहत कस्टमर ने यहाँ पर जो है वो सेकंड, हाँ, कस्टमर ने यहाँ पर सबसे ज़्यादा ऑर्डर जो कैंसिल करें वो क्या रीज़न से करें हैं, डिलीवरी डिलेड की वजह से करें। अब भाई प्री डिस्पैच है तो डिलीवरी डिलेड तो मैं यहाँ पे नहीं मानूंगा, बट फिर भी आपको कोशिश करनी है जब भी आपका ऑर्डर आए विद इन टू आवर्स आप उसको डिस्पैच मार्क कर दो, मतलब आप उसे पैक मार्क कर दो, फिर जब भी लेने आए कुरियर बॉय वो अलग बात है, बट आप उसे मार्क कर दिया करो, ठीक है। इससे मार्केट प्लेस को जाता है मैसेज कि ये बहुत जल्दी जल्दी डिस्पैच कर रहे हैं प्रोडक्ट को, ठीक है। तो डिलीवरी डिलेट का यहाँ पे डाला है। बायर परचेज मिस्टेक है तो सात यूनिट इसलिए बायर ने कैंसिल करें, तो इसमें तो आप कुछ नहीं कर सकते, बायर अपना मिस्टेक यहाँ पर बोल रहे हैं। एक्सपेंसिव नाउ, इसमें आप थोड़ा कर सकते हैं। कई बार क्या होता है कि आप किसी प्रोडक्ट का रेट रखते हैं, वो उसकी शॉपिंग होती है, उसके बाद आप उस प्रोडक्ट का रेट अचानक से बहुत नीचे कर देते हैं, तो कस्टमर को थोड़ा ऐसा लगता है कि यार मेरे को बेवकूफ़ बना दिया गया है, राइट, मेरे को पहले कम आ, कम का पहले ज़्यादा का दिया जा रहा था, अब बहुत कम हो गया ये। तो आपने अचानक से कम प्रोडक्ट का रेट नहीं करना है, कस्टमर फिर दूसरा ऑर्डर कर लेता है, वो ऑर्डर नहीं करता है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए, कभी भी कम करते हो रेट प्रोडक्ट का तो थोड़ा थोड़ा करके कम करना है, एक दो रुपये से कस्टमर कैंसिल नहीं करता है, ठीक है। तो इसका ध्यान रखना है। उसके बाद बायर नॉट अवेलेबल, ये ये कई बार इससे भी होता है। क्वालिटी इश्यू ये तो होगा ही नहीं भाई, जब हुआ ही नहीं अभी प्रोडक्ट पहुंचा ही नहीं है, तो इसमें आप कुछ इस टाइप का कर सकते हो। बाकी आप इसमें एक्सपेंसिव नाव में देख सकते हो कौन से तीन प्रोडक्ट थे जिनमें एक्सपेंसिव नाव की वजह से आ, हमारा जो था वो प्रोडक्ट जो है वो कैंसिल किया था कस्टमर ने। उसके बाद मार्केट प्लेस ने क्यों करे हैं, तो मार्केट प्लेस पे जाते हैं हम, तो मार्केट प्लेस ने दो के दो प्रोडक्ट इसलिए करे हैं कैंसिल क्योंकि वो फ्लिपकार्ट प्रोटेक्शन की वजह से, मतलब बायर फ्रॉड डिटेक्शन की वजह से दो प्रोडक्ट ऑटोमेटिक प्री डिस्पैच में ही कैंसिल कर दिए थे। तो देखिए फ्लिपकार्ट या कोई भी मार्केट प्लेस भी अपने एंड से कैंसिल करता है अगर उसे लगता है कि बायर फ्रॉड यहाँ पर है, राइट। तो ये तो था प्री डिस्पैच। अब आ जाते हैं पोस्ट डिस्पैच में क्यों Cancellation होते हैं। तो पोस्ट डिस्पैच में भी आप देखेंगे टोटल यहाँ पे नौ दस ग्यारह प्रोडक्ट कैंसिल हुए हैं। उसमें से आ, आप देखोगे आ, ये यहाँ पे आप चेक करिए, डिलीवरी डिलेड है, बायर परचेज मिस्टेक है, क्वालिटी इशू, ये हम नहीं मान सकते, एक्सपेंसिव ना। तो इनमें से आप जैसे delivery delayed, buyer purchase mistake का तो कुछ नहीं कर सकते, एक्सपेंसिव ना, इन दोनों पे आप काम कर सकते हो अगर आपका नंबर ज़्यादा आ रहा है तो। अगेन मार्केट प्लेस ने दो यहाँ पर प्रोडक्ट और कैंसिल करें, वो इस वजह से कि बायर नॉट अवेलेबल, मतलब कस्टमर नहीं मिल पाया किसको, कुरियर बॉय को, राइट। तो इस केस में आप क्या कर सकते हैं कि जब भी आपका ऐसा ऑर्डर आता है जिसमें एड्रेस अजीब सा लिखा हुआ है, आप भी उस पर नहीं पहुंच पाओगे, तो आप मतलब आप भी सोचोगे भाई इस पे पहुंचना मुश्किल है, तो उसको आप टिकट रेस हमेशा कर दीजिए। फ्लिपकार्ट मार्केट प्लेस कैंसिलेशन उसको अगली बार फ्रॉड डिटेक्शन में कर देता है। तो ये थे दो टाइप के कैंसिलेशन। बाकी आप नीचे अगर आएंगे तो यहाँ पे आप डिटेल में इसको समझ पाएंगे, ठीक है। सो डिटेल में समझने के लिए आप प्रोडक्ट वाइज चेक कर सकते हैं, कैटेगरी वाइज भी आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं अपना इस किस किस कैटेगरी में कितना कैंसिलेशन रेट चल रहा है। उसके बाद ब्रांड वाइज भी आप अपना चेक कर सकते हैं और वर्टिकल वाइज भी यहाँ पर चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप न्यू प्रोडक्ट का भी चेक कर सकते हैं, टॉप परफॉर्मिंग का चेक कर सकते हैं, स्लो सेलिंग का, वेट मैं प्रोडक्ट पे लगा देता हूँ पहले, उसके बाद आप टॉप परफॉर्मिंग, स्लो सेलिंग और नॉन सेलिंग अदर का कर सकते हैं। इसको रिफ्रेश करके आपको यहाँ पर डेटा मिल जाएगा। तो ये था डिटेल व्यू कैंसिलेशन का, जिसमें ऑब्वियसली अगर आप प्रॉपरली वर्क करें तो डिटेल में आप उस पर वर्किंग कर सकते हैं, ठीक है। होप ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी, राइट। ऑफर्स जो हैं हमारे उस पर आप अभी कांटेक्ट कर सकते हैं। सिर्फ यहाँ पर आपके सामने तीन दिन का टाइम दिया जाएगा, अट्ठाईस, उनतीस और तीस। आप डायरेक्टली इस ऑफर को अवेल कर सकते हैं, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए, सो हेल्पफुल रही होगी वीडियो, हेल्पफुल लिख के मेरे को इंडिकेट कर देना। Till then thank you very much, keep selling on Flipkart.